क्या है AajKiBaat? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो AajKiBaat मेरे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। भारतीय संसद के नए भवन में जिस तरह दो युवा अंदर घुस गए हाउस में और उस वक्त loksabha चल रही थी, घुस करके और उन्होंने एक पीले रंग का धुआँ पैदा करने वाली कोई चीज़ वहाँ पर इस्तेमाल की, जिसको smoke कैन कहा गया कि smoke कैन जो लेकर वो आए थे वो अपने जूते के अंदर छुपा रखा था। इस घटना से अफरा तफरी मच गई और सबसे जो उल्लेखनीय बात है और बहुत ही चिंताजनक बात है कि ये जो घुसपैठ की उन्होंने संसद भवन में, संसद की सुरक्षा में न केवल ये बहुत बड़ी चूक है अब तक हाल के वर्षों में, बल्कि दूसरी एक और बात इससे जुड़ती है कि इसी दिन यानी 13 दिसंबर को ही 2001 में संसद भवन पर आतंकी हमला हुआ था, जिसमें कई सुरक्षा प्रहरी, कई अधिकारी शहीद हुए थे और उस घटना का बहुत ज़्यादा असर हमारे समाज पर, हमारे, हमारे राजनीतिक जो, जो, जो स्ट्रक्चर है उस पर पड़ा था। बहुत सारे नीतिगत परिवर्तन किए गए थे, सुरक्षा को लेकर काफ़ी महत्वपूर्ण बैठकें हुई और उन बैठकों के बाद अभेद्य सुरक्षा एक बनाने की, पुख्ता करने की कोशिश की गई। लेकिन इसके बावजूद इतने वर्षों के बाद, और आप जानते हैं कि हर बार, हर साल और साल में कई बार सुरक्षा संबंधी जो नियमावली है उसमें उसकी समीक्षा होती रहती है, कैसे उसको और पुख्ता चाक चौबंद किया जाए इस पर बात होती रहती है। इसके बावजूद 13 दिसंबर 2023 को कैसे इस तरह की घटना हो गई, अपने आप में ये भयानक है और अपने आप में बेहद चिंताजनक है। ये नई बिल्डिंग जो है संसद की, उसमें ऐसा बताया जाता है, जो अब तक फाइंडिंग सामने आई है, हालाँकि इसको अभी तक भारत सरकार की तरफ से ऑफिशियली किसी बड़े स्तर से ब्रीफ नहीं किया गया है, लेकिन जो आज के, आज सुबह के अखबारों में जो इसको लेकर खबर छपी है और उसमें पुलिस का वर्जन बगैर कोई अधिकारी का नाम लिए सूत्रों के हवाले जो बात आई है फाइंडिंग्स की, जो, जो प्राथमिक फाइंडिंग्स हैं उसमें ऐसा माना जा रहा है कि इसके पीछे जो कारण है, कई कारण गिनाए गए हैं, मैं क्रमशः आपको एक एक करके बताता हूं। पहली बात तो एक कमोबेश माना जा रहा है, जो सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स हैं वो मान रहे हैं कि सुरक्षा कर्मियों की संख्या में कमी थी।
दूसरा है कि visitor's gallery की ऊंचाई कम हो गई है, यानी पार्लियामेंट की जो पुरानी बिल्डिंग है उसके मुकाबले जो नई पार्लियामेंट बिल्डिंग बनी है उसमें visitor's gallery उन उसकी जो ऊंचाई है वो कम है और उसकी वजह से उनके उनको लांग करके और नीचे आ जाना, हाउस के अंदर सभा कक्ष में प्रवेश कर जाना, ये बहुत आसान हो गया था। तीसरी बात कि विजिटर्स ने जूते में छुपा रखा था अगर smoke can, तो उसको चेक क्यों नहीं किया गया? मेटल डिटेक्टर के समक्ष जब आदमी गुजरता है, कोई भी व्यक्ति गुजरता है, तो बहुत सारी चीज़ें सामने आ जाती हैं, कोई चीज़ छुपती नहीं है। लेकिन जूते के अंदर अगर smoke can था तो वो क्यों नहीं आया, ये एक अपने आप में जांच का विषय है। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण बात बताई जा रही है कि जो संसद के अंदर कुल मिलाकर 301 सुरक्षाकर्मी होते हैं, लेकिन बुधवार को ऐसा बताया जा रहा है, ये ये टू बी कंफर्म, लेकिन जो खबरें हैं उन खबरों में कहा गया है कि उस दिन केवल 176 सुरक्षाकर्मी थे। एक और बात जो सामने आई है कि पहले जो संसद में जो जांच पड़ताल जो आने वालों का स्टाफ करता था वो संसद के प्रहरी होते थे, यानी संसदीय स्टाफ होता था, उनके सुरक्षाकर्मी होते थे। तो उनको प्रैक्टिस हो गई थी बहुत वर्षों की कि किस व्यक्ति के हाव भाव को भी वो पहचानने की एक तरह से क्षमता विकसित उन्होंने कर ली थी। लेकिन अब जो नई बिल्डिंग बनी है इसमें जो ऐसा बताया जा रहा है कि विजिटर्स की जो जांच पड़ताल करते हैं, जो उनको एक फिजिकल तौर पे भी जो देखते हैं, शारीरिक तौर पे भी उनको देखा जाता है, वो आमतौर पे पुलिसकर्मी कर रहे हैं। तो ये एक नई बात आई है सामने मीडिया में, और हम इस तमाम जो पहलू आए हैं उसकी एक समीक्षा आपके सामने पेश कर रहे हैं। मेरा ये मानना है कि अब तक जो भी बातें आई हैं वो सूत्रों के हवाले आई हैं। बेहतर होता कि इस पर शाम तक अगर सदन चल रहा है तो भारत सरकार की तरफ से एक ऑफिशियल स्टेटमेंट आता, और अगर official statement government of India की तरफ से नहीं आया तो कम से कम दिल्ली कमिश्नर ऑफ पुलिस या कोई भी जो इस तरह का बड़ा पदाधिकारी है उसको ऑफिशियली बाकायदे एक एक पहलू की एक तरह से जानकारी देनी चाहिए थी, जहां तक मैं समझ पा रहा हूं। हो सकता है कि आज इस बारे में कोई ऑफिशियल ब्रीफिंग महत्वपूर्ण ढंग से की जा सके। दोस्तों, अभी जो शुरुआती जो पड़ताल में जो बातें सामने आई हैं कि ये पूरी की पूरी जो वारदात है ये एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण कहा कहें, इसमें चार लोग शुरू में इन्वॉल्व बताए गए। अभी लोग बता रहे हैं कि नहीं छः लोग हैं, लेकिन चार लोग सामने आए। पहला एक लड़का है जो लखनऊ का है, सागर, बारहवीं पास है, ई रिक्शा चलाता है।
दूसरा व्यक्ति इंजीनियर है पेशे से, लेकिन नौकरी के बगैर है और वो इंजीनियरिंग उसने ग्रेजुएशन ग्रेजुएट है इंजीनियर के रूप में, लेकिन इसके बाद भी वो अपने पिता की खेतीबाड़ी में सहयोग करता है, नौकरी नहीं मिली है। वो महाराष्ट्र का बताया जाता है, सॉरी वो कर्नाटक के मैसूरू का बताया जाता है और उसका नाम मनोरंजन है। और लखनऊ के ई रिक्शा चालक का नाम सागर है, जिसके पिता कारपेंटर हैं और वो स्वयं आई मीन बारहवीं पास है, तो वो ई रिक्शा चलाता है, साधारण घर का है। तीसरी जो लड़की का नाम आया है नीलम है, वो जिंद की हरियाणा की है और वो एमए है, एमफिल है, नेट भी कर चुकी है और वो बेरोज़गार है, कोई आ, उसको काम काज नहीं मिला तो वो तरह तरह की गतिविधियों में भाग लेती है। बताया जाता है कि वो कुछ आ, जो आ, हाल के आंदोलन थे उनमें भी शरीक होती थी समर्थन देने के लिए। और चौथा जो इसमें व्यक्ति शामिल बताया जाता है वो महाराष्ट्र का है। ये बहुत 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 अच्छा धावक बताया गया है और धावक के अलावा वो चाहता था कि जो उसकी दौड़ने की क्षमता है, खेल कूद में बहुत आगे है, तो पुलिस में या मिलिट्री में भर्ती हो जाए। उसने कोशिश की होगी लेकिन नहीं हो पाया। और वो उसके पिता जो हैं एक मंदिर में झाड़ू लगाते हैं और वो रोज़गार खोज रहा है, रोज़गार तलाश रहा था। इसका नाम अमोल बताया जाता है। अब बताया जाता है कि ये सभी लोग जो हैं, ये इसमें दो लोग अंदर घुसे और दो लोग जो अंदर घुसे इन्हीं के पास smoke कैन थी और दो लोग बाहर रह गए, जिसमें नीलम जो लड़की है जिंद की वो भी बाहर थी और वो नारे लगा रही थी और वहाँ से उसको सुरक्षा कर्मियों ने पकड़ा। ये जो लोग हैं ये भारतीय जनता पार्टी के सांसद प्रताप सिम्हा, ये जो आ, सागर और आ, ये लोग हैं, इन लोगों ने उनके जरिए ही पास अपना पार्लियामेंट के अंदर घुसने का बनवाया था, आ, जो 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 अब तक खबर सामने आई है। और प्रताप सिम्हा साहब बताया जाता है कि वो स्पीकर से मिलकर सारी स्थिति बता चुके हैं कि उनके क्षेत्र से कैसे आ, कुछ लोगों ने इन लोगों को इंडोर्स किया था और उसके आधार पर एक एज यूजुअल जो होता है पार्लियामेंट के मेंबर होने के नाते रिकमेंड कर देते हैं कि ठीक है भाई इनको विजिटर के तौर पे पार्लियामेंट देखने की इजाज़त दी जाए और उसके बाद पास बनता है। तो ये एक प्रक्रिया अडॉप्ट की गई थी जिसके तहत इनको पास मिला था। अब क्या इसमें कोई चूक हुई? सांसद महोदय से छानबीन ठीक से नहीं की जा सकी, किस क्षेत्र के हैं, किसके इंडोर्समेंट से आए हैं, क्या मकसद है, तो जाहिर है आ, ये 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 बहुत सीरियसली शायद इसको नहीं लिया गया होगा।
क्योंकि एज यूजुअल समझा गया होगा कि लोग आते हैं, इंडोर्स किया जाता है और फिर चले जाते हैं, मामला ख़त्म हो जाता है। लेकिन इनके जो मंसूबे थे इन लड़कों के, वो अगर बहुत बुरे थे, बहुत ख़राब थे, तो जाहिर है इसमें इसकी पड़ताल ज़्यादा बेहतर ढंग से अगर की गई होती तो पता चलता कि भाई क्या है, क्यों अलग अलग ज़िलों से, अलग अलग राज्यों से हैं और एक आपस में कोऑर्डिनेशन बताया जा रहा है इन लोगों के बीच था सोशल मीडिया पर। तो इसकी भी छानबीन मुझे लगता है कि ठीक से पहले नहीं की जा सकी कि पहले इनको पकड़ लिया जाए यहाँ वारदात करने से पहले। अब एक ये अच्छी बात या संजोग अच्छा था कि इनके पास कोई हरबा हथियार नहीं था, केवल एक smoke कैन था। लेकिन अंदर जिस तरह इन्होंने प्रवेश करने में आ, कामयाबी हासिल की, इनके पास अगर कुछ भी होता तो ये बहुत ख़तरनाक मामला बन सकता था। तो अब इससे कई अर्थ निकाले जा सकते हैं कि या तो इनका हिंसक इरादा नहीं था, केवल एक एक इस तरह का प्रवेश करके और कुछ अपनी एक वो दिखाना कि हाँ हमने हम ये भी कर सकते हैं। तो ये डिप्लोरेबल है, ये निंदनीय है, शर्मनाक है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति को हमारे संविधान के मुताबिक अपनी बात कहने की आज़ादी है और वो आदमी आ, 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 अपने ढंग से कह सकता है। लेकिन इसके लिए भारत की संसद को लांघ के आना, उसकी सुरक्षा को भेद करके आना, अंदर प्रवेश करना, ये निश्चित रूप से आपराधिक कृत्य है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और आ, मैं समझता हूँ कि आ, आ, तरीके और हो सकते हैं अपनी बात कहने का। ये जो तरीका इन नौजवानों ने अडॉप्ट किया, भले ही उन्होंने हिंसक हथियारों का इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने उन्होंने जानलेवा हथियारों का इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन उनके अपराध को कम नहीं किया जा सकता है। और ख़ासकर तेरह दिसंबर की तारीख चुनने के पीछे क्या मकसद था, ये भी आ, मैं समझता हूँ कि पूछताछ में ये बात सामने आएगी। तो आ, इस पर एक बात तो संसद की सुरक्षा में लगे लोगों के बारे में ज़रूर कहना चाहूँगा मैं। वर्षों मैंने भारत की संसद को कवर किया है। मैं भारत की संसद के अपर हाउस की मीडिया एडवाइजरी कमेटी का मैं एक बार वाइस चेयरमैन भी था, चेयरमैन भी था। तो उस नाते हम लोगों का इंटरेक्शन होता रहता था डिफरेंट डिपार्टमेंट से, चाहे वो एक्रेडिटेशन कार्ड जारी करने वाले डिपार्टमेंट हों, सुरक्षा के लोग हों, तमाम लोगों से बातचीत होती रहती थी। और मैं समझता हूँ कि पिछले 22 वर्षों में इस तरह की कोई वारदात सामने नहीं आई, लेकिन ये अगर 13 दिसंबर को इस बार आई है तो जाहिर है इस बारे में पुलिस और जो इंटेलिजेंस खुफिया शाखा है वो जो भी फीडबैक उनका होगा इनसे पूछताछ के बाद इन लड़कों से, उससे पता चल पाएगा कि ये एक महज संयोग है या इसके पीछे कोई योजना है, कोई इनकी इनकी प्लानिंग थी, क्या है। तो एक बहुत बड़ा सवाल आज उठ रहा है कि जो नई बिल्डिंग तो बन गई संसद की, शुरुआत भी उसमें हो गई, लेकिन क्या सुरक्षा बंदोबस्त के बारे में इस तरह से सोचा नहीं गया कि आखिर उनकी दर्शक दीर्घा visitor's gallery इतनी ऊंचाई पर क्यों नहीं है? जो पुरानी बिल्डिंग में जिसमें हम लोग बैठते थे एक पत्रकार के तौर पे प्रेस गैलरी में, वो गैलरी काफ़ी ऊंचाई पर है और वहाँ से कूद पाना किसी के लिए संभव नहीं है। आई मीन बिल्कुल आप ये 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 एक तो ये कि संभव नहीं है और दूसरी बात यह है कि कूदने पर उसका शरीर भी नहीं बचेगा, इतना, इतनी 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 ऊंचाई है। और इसमें बहुत आसानी से वो कूद फांद कर रहा था। विजुअल जो देखे गए पार्लियामेंट के आ, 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 चैनल पर, वो ऐसा लगा जैसे कि वो वो गिरने के बाद भी नीचे दीर्घा में वो लगातार कूद फांद कर रहा है, इस टेबल से उस टेबल पर जा रहा है। तो ये इससे साबित होता है कि दर्शक दीर्घा जो है, जो विजिटर गैलरी है, उसकी ऊंचाई वाकई कम है। तो इस पर भी प्लानर्स को, जो योजनाकार हैं, वास्तुकार हैं, उनको भी सोचना चाहिए था और ये क्यों नहीं सोचा गया, इसकी भी समीक्षा होनी चाहिए। और बिल्कुल आखिर बात कि दोस्तों, इस पूरी घटना पर मीडिया, मेन स्ट्रीम चैनल्स जो हैं, जिनको मैं टीवी पुरम कहता हूँ प्यार से, वो वो टीवी पुरम के जो लोग हैं, उन्होंने जिस तरह की नौटंकी वहाँ की कवरेज के नाम पर, कोई केन उठा रहा है खाली, कहीं कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई इधर से दौड़ रहा है, कोई उधर दौड़ रहा है, कुछ भी जिसको जो मन में आए वो कह रहा है, ये बड़ा ही अशोभनीय था। और जहाँ तक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स के बारे में, कई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को मैंने अभी सुना कि वो तोहमत लगा रहे हैं, किसी को कोई कुछ भी कह दे रहा है। भारत, अभी मैं देख रहा था एक सत्ताधारी गठबंधन की समर्थक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को, वो वो कह रहे थे कि भाई ये तो किसी और सांसद का नाम वो ले रहे थे कि उस तरह के लोगों के समर्थक ये हो सकते हैं। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कह रहा है कि ये आंदोलन जीवी हैं, कोई कह रहा है कि ये ऐसे हैं वैसे हैं। अरे भाई जो भी हैं, आप पुलिस को जांच पड़ताल करने दीजिए, लेकिन पहले ही तोहमत लगाना, पहले ही किसी के ऊपर लांछन लगाना, किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के बारे में या किसी भी राजनीतिक व्यक्ति के बारे में, किसी भी विचारधारा के बारे में, मैं समझता हूं कि ये बहुत ही हल्का बयान है और इससे परहेज करना चाहिए, एजेंसियों को जांच करने देना चाहिए और सुरक्षा बंदोबस्त कैसे चाक चौबंद और किया जाए, बेहतर किया जाए। केवल यही नहीं कि सिक्योरिटी कितनी आपने वहाँ पे लगा रखी है। हमने सुना है कि पुलिस की जो बंदोबस्त पहले होता था पार्लियामेंट में, उससे संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। पहले संभवतः ढाई सौ होते थे पुलिसकर्मी, अब तीन सौ के आसपास हैं। लेकिन इसके बावजूद भी अगर समस्याएं पैदा हो रही हैं तो इसका मतलब कि फिजिकल प्रेजेंस से केवल सिक्योरिटी को नहीं टाइट किया जा सकता है, बल्कि इसके लिए बहुत सारे और तरी, तौर तरीके हैं जो पश्चिमी देशों में अडॉप्ट किए जाते हैं। ज़्यादा लोग भी नहीं दिखाई देते सिक्योरिटी के और फिर भी सिक्योरिटी टाइट होती है। वो उपकरणों का इस्तेमाल मैं समझता हूं कि बेहतर ढंग से किया जा सकता है। अब सवाल यह है कि जूते के अंदर अगर वो कैन था उसके पास, smoke कैन, तो उसको डिटेक्ट क्यों नहीं किया गया? सबसे पहली समीक्षा की बात तो यही है। और अगर, अगर होता वो डिटेक्ट तो उसको वहीं पर मैंने द्वार पर ही, गेट पर ही पार्लियामेंट के उसको पकड़ा जा सकता था और फिर वो अंदर खुराफात करने नहीं आता। और अगर खुराफात उसने की अंदर आकर, तो निश्चित रूप से ये कहीं ना कहीं गेट पर जो सुरक्षा तंत्र था, जो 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 डिटेक्टर थे या जो प्रहरी थे, उनकी ये निश्चित रूप से कमी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो इन चीज़ों पर मैं समझता हूँ कि गंभीरतापूर्वक सोचना चाहिए और इसको न तो लाइटली लेना चाहिए और न तो इसको अनर्गल प्रलाप इस पर किया जाना चाहिए जो मीडिया कर रहा था, खासकर टीवी चैनल बाहर पार्लियामेंट के, और कई माननीय सदस्यों को भी आरोप प्रत्यारोप जो लगाते देखा गया, बिल्कुल निराधार और बिना किसी जांच पड़ताल के, मुझे लगता है इन दोनों चीज़ों से बचा जाना चाहिए। तो आज इतना ही, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।